नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जड़त्वीय एवं रोटेटरी निर्देश फ्रेम में स्थिति, वेग और त्वरण के बारे में। तो इसके लिए सबसे पहले देखेंगे coriolis force को। तो coriolis force क्या होती है? ऐसा बल जिसका अनुभव घूर्णी फ्रेम के कोणीय वेग यानी कि ओमेगा और सेकेंडरी फ्रेम यानी कि inertial frame में प्रेक्षित कण का वेग के लंबवत जो बल लगे वही coriolis force कहलाती है। इसके लिए मान लेते हैं कि P एक जड़त्वीय फ्रेम में स्थित कोई पार्टिकल है। ये इसको मान, सबसे पहले यहाँ पे हम एक फ्रेम ले लें, इसके एक्सिस एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस हैं। इस पे कोई पार्टिकल है P, जिसके लिए पोजीशन वेक्टर को हम आर आई से डिनोट करते हैं। आर आई यानी कहने का तात्पर्य यह है कि ये फ्रेम inertial frame है। इसके बाद एक और दूसरा फ्रेम लें जो इसके संपाती होती है टी इक्वल टू जीरो पे, परंतु टी टाइम पश्चात क्या होता है कि जो non inertial frame की तरह ये कार्य करने लगता है। दूसरा जो फ्रेम एस डैश है वो, क्योंकि इसमें एक कोणीय वेग ओमेगा लगता है और ओमेगा लगने से ये जो है रोटेट हो जाती है। परंतु सबसे पहले देखें तो प्रारंभिक स्थिति में जो दोनों फ्रेम थी उसकी जो पोजीशन वेक्टर थी आर रोटेटरी फ्रेम के लिए और आर inertial frame के लिए दोनों इक्वल थी, ठीक है। तो S dash frame S frame के सापेक्ष ओमेगा टी वेग से जब रोटेट हो गई कोणीय वेग से, तब उसको हम इस प्रकार से डिनोट कर सकते हैं कि vector d r upon d t rotatory frame के लिए बराबर d r by d t in inertial frame के लिए माइनस ओमेगा क्रॉस आर। अब क्या करते हैं, जो ये वाली टर्म है इसको इस रोटेटरी फ्रेम के जो लिए जो velocity निकाल रहे हैं उस साइड पक्षांतर कर दें तो हमको आर inertial की वैल्यू निकल जाएगी। सो हमने वही किया यहाँ पे, और ये आर inertial की वैल्यू अपने को इस प्रकार से मिली, जिसको हमने कुछ इस प्रकार से चेंजेस कर दी। D R upon d t is equal to तो वी होती है, तो इसमें हमने वी लिखी है, और ये आई इस वजह से लिखी है क्योंकि inertial frame के लिए चल रही थी, इस वजह से वी आई हो जाएगी, ठीक है। और d r upon d t into r ये रोटेटरी फ्रेम के लिए velocity हो जाएगी, ठीक है। इस प्रकार से हमने इसको क्रमशः इसको सबसे पहले इक्वेशन वन मानी, फिर ये वाली जो टर्म आई उसको इक्वेशन सेकंड। अब इस इक्वेशन सेकंड को हम जो है इस प्रकार से लिखें, इसको इक्वेशन तीन माने। अब और इक्वेशन तीन को हम ऑपरेटर के रूप में यूज़ करनी है तो इसको सबसे पहले हम टाइम के विद रिस्पेक्ट डिफ्रेंशिएट कर दिए।
सो टाइम के विद रिस्पेक्ट डिफ्रेंशिएट करने के पश्चात हमको जो वैल्यू मिली वो आती है d V I upon d t in inertial frame के लिए equal to d V I by d t in a rotatory frame के लिए plus omega cross V I. अब देखिए यहाँ पे वी आई की वैल्यू इस इक्वेशन तीन से रखने पर हम पाते हैं कि जो d V I upon d t inertial frame के लिए जो निकली है, यानी कि acceleration, वो इक्वल टू होती है d upon d t into V R plus omega cross R plus omega into V R plus omega cross R, यानी कि हमने इसकी जगह रिप्लेस किए, इसके जगह रिप्लेस किए हैं, ठीक है। तब क्या होगा कि जो d V I upon d t in inertial frame equal to आएगा d V R upon d t in rotatory frame के लिए जो वहाँ पे था वो एग्जैक्ट लिखे हैं। अब यहाँ पे देखिए d V omega sorry d vector omega by d t into cross vector R plus vector omega cross d R upon d t in rotatory frame plus omega vector के साथ है cross omega vector cross vector R, ठीक है। इसको हमने कुछ इस प्रकार से लिखा है कि d V upon d t equal to तो acceleration होती है तो हमने उसको ए लिखी है, बट ये रोटेटरी फ्रेम के लिए थी तो इसको ए आर कर दी, ठीक है। इसी प्रकार से यहाँ पर भी हमने किया है d R upon d t, इसको लिखी, यहाँ पे हमने लिखा उसको ए, बट ये रोटेटरी फ्रेम के लिए था, इसको रोटेटरी कर दिए, ठीक है। तो इस प्रकार से हमको जो इक्वेशन मिलती है A I equal to A R plus d ome vector omega by d t into cross R plus vector omega cross vector R V R plus vector omega plus vector V R plus vector V sorry omega cross vector omega cross omega R. अब क्या किए हैं, जो हम देखते हैं कि जब फ्रेम की बात किए हैं तो फ्रेम का जो कोणीय वेग प्रारंभ में जो है स्थिर थी, यानी कि ओमेगा नहीं थी, यानी कि ओमेगा की वैल्यू उस टाइम जीरो थी, या जब वो मूव करेगी तो जो उसकी जो कोणीय वेग होगी वो कांस्टेंट रहेगी, ओमेगा एक कांस्टेंट कोणीय वेग से वो रोटेट हो रही है, तो जब कांस्टेंट है तो उसका हम टाइम के विद रिस्पेक्ट डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमको जो वैल्यू मिलेगी वो ज़ीरो मिलेगी। तो यहाँ पे d omega by d t है उसके जगह हम ज़ीरो रख सकते हैं। तो हमने वही चीज़ किया और ये देखिए vector A I is equal to vector A R plus vector two vector omega cross vector V R plus vector omega, फिर ये वाली टर्म ज्यों का त्यों लिखे हैं ऐसा। अब देखिए यदि कण P का जो मास है उसको हम m माने, जो हमने पार्टिकल ली थी पहले स्टार्टिंग में, आ, एक मिनट ना देख लेते हैं पहले, ये, ये जो मास है इस पार्टिकल P की उसको हम m माने तो हम देखते हैं कि ये इक्वेशन कुछ इस प्रकार से कन्वर्ट हो जाएगी, M vector A R equal to vector sorry minus two M omega cross V R minus M omega into omega cross R. ठीक है, हमने इसमें से क्या किया है, एम का पहले मल्टीप्लिकेशन किए दोनों साइड, फिर यहाँ से हमने इसकी वैल्यू निकाली है, ए आर की वैल्यू निकाली यहाँ से देखिए, फिर ये जो टर्म थी उसको पक्षांतर की इस साइड, तो ये वाले टर्म हमको मिली। अब देखिए जो इक्वेशन आई है उसमें देखो जो एम ए आई ये जो है inertial frame की बात है, यानी मतलब inertial frame के लिए फोर्स की भी वैल्यू है, यानी कि एफ आई है ये, और ये जो वैल्यू मिली है इतनी वैल्यू, इतनी वैल्यू, तो इसको हम कहेंगे कि ये जो है आभासी बल है। और जहाँ पे भी इसमें भी दो वैल्यू हैं आभासी बल में, एक coriolis force है, दूसरी अपकेंद्री बल है। तो हमने coriolis force की डेफिनेशन में देखी थी कि पहला फ्रेम का जो है कोणीय वेग और दूसरे फ्रेम का जो है प्रेक्षित वेग के दोनों मतलब जब परपेंडिकुलर हों तो उसी को coriolis force कहते हैं। सो अब इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग देखिए कुछ कंडीशन हम देखने को मिलती है कि घूर्णी फ्रेम के सापेक्ष कण का जो कोणीय वेग है, यानी कि कहने का मतलब ये है कि जो V R is equal to यदि ज़ीरो हो जाए, ठीक है, ये वी आर की वैल्यू अपने को ज़ीरो मिल जाए तो ईजिली हम कह सकते हैं कि जो coriolis force का कोई अस्तित्व नहीं होगा, यानी कि उस टाइम वो फ्रेम जो है inertial frame की भांति व्यवहार करेगा, ना कि एक रोटेटरी फ्रेम की तरह। ठीक है, और दूसरी जो कंडीशन देखिए उसमें घूर्णी फ्रेम का जो कोणीय वेग वेक्टर ओमेगा है वो एस डैश में जो प्रेक्षित कण के वेग यानी कि वी आर के सापेक्ष समानांतर हो जाए, यानी कि इनके बीच जो एंगल बने sine phi is equal to zero angle का बने, जीरो डिग्री का बने, तो ऐसे में हम साइन फाई की वैल्यू जब रखेंगे zero, sine zero is equal to अपने को मिलेगा ज़ीरो, तो हम कह सकते हैं कि ऐसी कंडीशन में भी coriolis force का कोई अस्तित्व नहीं होगा। परंतु जब ओमेगा क्रॉस वी आर जो है लंबवत हो जाए तो ऐसे में कॉस फाई इक्वल टू हमको sorry sine phi is equal to अपने को नब्बे डिग्री का एंगल मिलेगा, और sine ninety is equal to हम इजीली जानते हैं, ट्रिग्नोमेट्री का यूज़ कर करिए या टेबल से आप याद करिए किए होंगे, तो साइन जो नाइन्टी होती है वो होती है वन। सो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि coriolis force का जो है मैक्सिमम मान हमको उस टाइम मिलेगा जब पहला फ्रेम का जो कोणीय वेग है और दूसरे फ्रेम का जो प्रेक्षित कण का जो मतलब प्रेक्षित वेग है वो जब परपेंडिकुलर हो तो हमको जो है coriolis force की मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी।